हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल harshweta singh पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, एक बार फिर मैं आपके लिए वीडियो लेकर आ गई हूँ। I hope कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। हमारे आज के वीडियो का टॉपिक है फुटबॉल। ठीक है, फुटबॉल के अंतर्गत हम इसकी राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय संस्था के बारे में डिटेल में जानेंगे। तो चलिए देखते क्या है इस वीडियो में। क्वेश्चन नंबर वन है, भारतीय फुटबॉल संगठन का क्या नाम है? भारतीय फुटबॉल संगठन का क्या नाम है? तो इसका आंसर है All India Football Federation. All India Football Federation आपका भारतीय फुटबॉल संगठन का नाम है, जिसको शॉर्ट में ए I F कहते हैं। ठीक है, ए I F F कहते हैं। चलिए नेक्स्ट है, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना कब हुई? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना कब हुई? तो इसका आंसर है तेईस जून उन्नीस सौ सैंतीस को शिमला में। ठीक है, तेईस जून उन्नीस सौ सैंतीस को इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है question number three, All India Football Federation का मुख्यालय कहाँ है? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका आंसर है नई दिल्ली में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है question number four, All India Football Federation के अध्यक्ष कौन है? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष कौन है? तो इसका आंसर है आपका प्रफुल्ल पटेल। ठीक है, आप लोगों को मैंने ये जो हमारी खेल संस्थाएं हैं या इसके एसोसिएशन हैं, तो उसकी मैंने उस संस्था का नाम और आपके उसके जो अध्यक्ष हैं उन पे एक अलग से सेपरेट मैंने वीडियो बनाया है। तो अगर आप इसका देखना चाहते हैं इस वीडियो को तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से भी चेक करना है, उसमें डिटेल में मैंने दिया है। तो ठीक है, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष प्रफुल्ल पटेल हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के कप्तान कौन है? भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के कप्तान कौन है? तो इसका आंसर है आपका सुनील छेत्री। ठीक है, हमारे टीम इंडिया के फुटबॉल टीम के कप्तान हैं सुनील छेत्री। नेक्स्ट है, भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के कोच कौन है? देखिए कभी कभी पूछ सकता है, पूछ लेता है, तो इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा। भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के कोच हैं आपके इगोर इंस्टीमेक। ठीक है, इगोर इंस्टीमेक आपके फुटबॉल टीम के कोच हैं हमारे भारतीय पुरुष के। चलिए नेक्स्ट है, भारतीय महिला फुटबॉल टीम की कप्तान कौन है? भारतीय महिला फुटबॉल टीम की कप्तान कौन है? तो इसका आंसर है आपका लोइटोंग बाम। ठीक है, लोइटोंग बाम देवी, इनका नाम कितना बड़ा सा है, लेकिन चलिए, तो लोइटोंग बाम देवी आपकी ये भारतीय फुटबॉल टीम की कप्तान है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, भारतीय महिला फुटबॉल टीम की कोच कौन है? भारतीय महिला फुटबॉल टीम की कोच कोच कौन है? तो इनका इसका आंसर है मैमोल रॉकी। ठीक है, मैमोल रॉकी भारतीय फुटबॉल टीम की कोच हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल संगठन का क्या नाम है? अंतर्राष्ट्रीय सॉरी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल संगठन का क्या नाम है? तो इसका आंसर है Federation International de Football Association. Federation International de Football Association, इसको शॉर्ट में फीफा कहते हैं, ठीक है। Federation International de Football Association कहा जाता है फुटबॉल के अंतर्राष्ट्रीय संस्था को। नेक्स्ट है, फीफा की स्थापना कब हुई? फीफा की स्थापना कब हुई? तो 21 मई 1904 को, ठीक है। फीफा की स्थापना 21 मई 1904 को हुई। ध्यान रखिएगा, कभी-कभी एग्जाम में फीफा का फुल फॉर्म पूछ लेता है कि फीफा का फुल फॉर्म क्या है, तो इसको आप पूछ ध्यान रखिएगा कि फीफा का full form Federation International de Football Association है। चलिए नेक्स्ट है, फीफा का मुख्यालय कहाँ है? फीफा का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका आंसर है ज्यूरिख, ठीक है, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। देखिए ध्यान रखिएगा, ये ज्यूरिख आपका आधा ज रहेगा, ठीक है, वो मैं टाइप कर रही थी वो सही से नहीं हो पा रहा था, पता नहीं क्या प्रॉब्लम आ रही थी, तो ये आप ये मत सोचिए गलत लिखा हुआ है। देखिए टाइपिंग में कहीं प्रॉब्लम होती है तो ऐसा नहीं कि कुछ गलत लिखा जाता है, वो टाइप में वो लेता नहीं, कभी कभी मेरे साथ ऐसी प्रॉब्लम आती है, तो ध्यान रखिएगा। ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, फीफा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? फीफा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसका आंसर है जियानी इन्फेंटिनो, ठीक है, जियानी इन्फेंटिनो आपके फीफा के अध्यक्ष हैं। चलिए नेक्स्ट है, फीफा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? फीफा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर है आपके गुरीन, ठीक है, अभी तो जियानो है आपके और इसके बाद से पहले आपके गुरीन थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फुटबॉल विश्व कप को पहले किस नाम से जाना जाता था? फुटबॉल विश्व कप को पहले फुटबॉल किस नाम से जाना जाता था? इसका आंसर है जूलियस रिमेट ट्रॉफी, ठीक है, जूलियस रिमेट ट्रॉफी का कहा जाता था फीफा को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फीफा विश्व कप का आयोजन कितने वर्ष के अंतराल पर होता है? फीफा विश्व कप का आयोजन कितने वर्ष के अंतराल पर होता है? तो इसका आंसर है आपका चार वर्ष। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, विश्व की प्रथम प्रतियोगिता कौन सी थी? फुटबॉल की विश्व की प्रथम प्रतियोगिता कौन थी? तो इसका आंसर है आपका एफ ए कप। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, फुटबॉल का जन्मदाता देश कौन है? फुटबॉल का जन्मदाता देश कौन है? तो इसका आंसर है इंग्लैंड। फुटबॉल का जन्मदाता देश इंग्लैंड है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, प्रथम फुटबॉल वर्ल्ड कप कब और कहाँ हुआ? प्रथम फुटबॉल वर्ल्ड कप कब और कहाँ हुआ? तो इसका आंसर है 1930 को उरुग्वे में, ठीक है, 1930 को उरुग्वे में प्रथम फुटबॉल वर्ल्ड कप हुआ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, दुनिया के पहले फुटबॉल क्लब का नाम क्या है? दुनिया के पहले फुटबॉल क्लब का नाम क्या है? तो इसका आंसर है शेफील्ड फुटबॉल क्लब, ठीक है, दुनिया के पहले फुटबॉल क्लब का नाम शेफील्ड फुटबॉल क्लब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारत की सबसे प्राचीन फुटबॉल प्रतियोगिता कौन सी है? भारत की सबसे प्राचीन फुटबॉल प्रतियोगिता कौन सी है? तो इसका आंसर है डुरंड कप, ठीक है, जो कि अठारह सौ अट्ठासी में शुरू हुआ था।
भारत की सबसे प्राचीन फुटबॉल प्रतियोगिता डूरंड कप है, ये अठारह सौ अट्ठासी में शुरू हुआ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, भारत का प्रथम फुटबॉल क्लब कौन सा है? भारत का प्रथम फुटबॉल क्लब कौन सा है? तो इसका आंसर है मोहन बागान, जो कि कोलकाता में है। ठीक है, देखिए ध्यान रखिएगा, दुनिया का सबसे पहला आपका शेफील्ड है और ये आपका भारत का मोहन बागान है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, मोहन बागान की स्थापना कब हुई थी? मोहन बागान की स्थापना कब हुई थी? तो इसका आंसर है अठारह सौ नवासी में। मोहन बागान की स्थापना अठारह सौ नवासी में हुई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, फुटबॉल में प्रथम अर्जुन पुरस्कार किस खिलाड़ी को मिला? फुटबॉल में प्रथम अर्जुन पुरस्कार किस खिलाड़ी को मिला? तो इसका आंसर है पी के बनर्जी को उन्नीस सौ इकसठ में। ध्यान रखिए कि कभी कभी पूछ लिया जाता है कि किसी में भी, यहाँ तो मैं सिर्फ फुटबॉल की बात कर रही हूँ, किसी भी गेम से आपसे पूछ सकता है कि प्रथम अर्जुन पुरस्कार विजेता कौन है, या फिर आपका गेम में प्रथम अर्जुन पुरस्कार या द्रोणाचार्य पुरस्कार किस वर्ष दिया गया, इसको ध्यान रखिएगा, पूछ सकता है। तो मैंने आपको प्रथम अर्जुन पुरस्कार कब किसको दिया गया था, किस गेम में पहली बार दिया गया था, उसका भी मैं वीडियो मैंने बनाया हुआ है सेपरेट, तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक ज़रूर कर लेना। ओके, तो फुटबॉल में प्रथम अर्जुन पुरस्कार पी के बनर्जी को उन्नीस सौ इकसठ में मिला था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, फुटबॉल के प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे मिला? फुटबॉल में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे मिला? तो इसका आंसर है सैयद नईमुद्दीन को उन्नीस सौ नब्बे में। सैयद नईमुद्दीन को उन्नीस सौ नब्बे में आपको द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, फुटबॉल की राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता का नाम क्या है? फुटबॉल की राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता का नाम क्या है? तो इसका आंसर है संतोष ट्रॉफी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, फुटबॉल की राष्ट्रीय महिला प्रतियोगिता का नाम बताइए। फुटबॉल की राष्ट्रीय महिला प्रतियोगिता का नाम बताइए। तो बेगम हजरत महल ट्रॉफी। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता है और ये आपकी राष्ट्रीय महिला प्रतियोगिता है। तो ये संतोष ट्रॉफी है और ये बेगम हजरत महल ट्रॉफी है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, सबसे अधिक बार फीफा कप किसने जीता? सबसे अधिक बार फीफा कप किसने जीता? तो इसका आंसर है ब्राजील। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, दो हज़ार अठारह का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ आयोजित किया गया? दो हज़ार अठारह का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ आयोजित किया गया? तो इसका आंसर है रूस में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, दो हज़ार चौदह का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ आयोजित किया गया था? दो हज़ार चौदह का FIFA world cup FIFA world cup कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका आंसर है आपका ब्राज़ील में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी और लास्ट क्वेश्चन है ये आपका। तो 2010 का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ आयोजित किया गया था? 2010 का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका आंसर है साउथ अफ्रीका। ठीक है, ध्यान रखिएगा 2010 का साउथ अफ्रीका, 2014 का ब्राज़ील और 2018 का रूस में। ठीक है, तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। आई होप कि आपको अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और हमारे आज के वीडियो का प्रश्न है, फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ होगा? फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ होगा? इसका आंसर अपने कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और पिछले वीडियो का उत्तर मैं इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। और कुछ वीडियो के मैं लिंक मैं बार बार बोलती हूँ, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लिया करो। कुछ वीडियो की लिंक मैं वहाँ देती हूँ, आप वहाँ से उस वीडियो को देख सकते हो आराम से। तो और इससे जुड़े वीडियो हैं तो उसको ज़रूर देखिएगा, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। एग्ज़ाम करीब आ रहा है, अभी तो फॉर्म नहीं आ रहा है, लेकिन ये मत सोचिएगा जब फॉर्म आएगा तो हम पढ़ाई शुरू करेंगे। फॉर्म आएगा और एक या दो महीने में आपका एग्ज़ाम भी हो जाएगा, तो इसलिए अभी से ही तैयारी में जुट जाइए। तो चलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कहती हूँ एक छोटा सा कमेंट ज़रूर से, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much and all the best.